खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए कई नेताओं ने मनोहर परिकर के निधर पर दुख जताया है मनोहर परिकर का पार्थिव शरीर फिलहाल परजी में उनके घर पर मौझूद है सुभा साढ़े नौ बजे पार्थिव शरीर बीजेपी दफ्तर लाया जाएगा सुभा ग्यारा बजे केंद्री कैबिनेट समेद कई बड़े नेता मनोहर परिकर को परजी की कला अकादमी में शृधांजली देंगे शाम चार बजे गोवा के ASG ग्राउन में अंतिम यात्रा निकाली जाएगी और शाम पाँच बजे परिकर का राजिकी सम्मान के साथ अंतिम संसकार किया जाएगा केंद्र सरकार ने मनोहर परिकर के निधन पर साथ दिन के राश्ट्री शोक की घोशना की है दिल्ली समेथ सभी प्रदेशों की राजधानी में राश्ट्री ध्वज आदे चुकाय जाएगे वही मनोहर परिकर के घर समेथ पूरे पढ़जी में भारी संख्या में पुलिस बलतेनात किया गया है सूत्रों के मताबिक मनोहर परिकर को फरवरी 2018 में पहली बार पेट दर्द की शिकायत पर GMCH अस्पताल में भरती कराया गया था जहां से मुंबई के लीलावती अस्पताल भेजा गया शुरुवात में फूट पॉईजनिंग की खबर सामने आई पीएम मोदी भी 18 परवरी को उनसे अस्पताल में मिलने पहुचे थे इसके बाद परिकर इलाज के लिए अमेरिका गये थे लेकिन सितमबर 2018 में परिकर ने कैंसर की बीमारी की पुष्टी की कैंसर की बीमारी का परिकर के जोश पर कोई असर नहीं पढ़ा था इस साल जन्वरी में वो गोव इधान सभा में पहँचे तो नाक में डिप लगी हुई थी विरोधियों ने आरोप लगाया कि बीजेपी परिकर को वीमारी की हालत में भी आराम नहीं करने दे रही है लेकिन परिकर ने ये कहटे हुए सब को चुपकरा दिया कि वो अंटिम वक्त तक काम करना चाहते है अचुपकरा देश के प्रधान मंतरी पत की जिम्मेदारी सम्हाली तो रक्षामंत्री पद के लिए बनोहर परिकर जैसी इमांदार और बेदाख शक्सियत को चुना परिकर ने 9 नौवंबर 2014 को देश की रक्षामंत्री पद की शपत ली बतौर रक्षामंत्री उन्होंने वन रैंक वन पेंशन जैसे एहम फैसलों को लागू कराया बतौर रक्षामंत्री वो अपने बेबाग बयानों के लिए मशूर रहे साल 2017 में गोवा विधान सभा चुनाओं के बाद जब बीजेपी को सरकार बनाने के लिए छोटे दलों की जरूरत पड़ी तो उन पार्टियों ने परिकर को सीम बनाने की शर्त रख दी अगस्त 2017 में परिकर ने तीसरी बार सूबे की कमान समहा ले रक्षामंत्री रहते हुए परिकर के सामने बड़ी चुनाओती तब आई जब 18 सितंबर 2016 में पाकिस्तान से आया आतंकियों ने उरी में सीना के कैम पर हमला बोला परिकर के सामने हमले के बाद सेना और देश का मनोबल बढ़ाने की चुनाओती थी 19 सितंबर को सरकार ने एलान किया कि सेना ने पाकिस्तान में घुस कर आतंकियों के ठिकाने पर सर्जिकल स्ट्राइक को अंजाम दिया इस उपरेशन के दौरान रक्षा मंत्री परिकर पूरी रात चाके रहे और पल पल की अपडेट लेते रहे बीजेपी अध्यक्ष आमिद शाह ने रक्षा मंत्री मनोहर परिकर को याद करते हुए 2016 में हुई सर्जिकल स्ट्राइक का भी जिक्र किया मोदी जी के नेत्रूत में पहली सर्जिकल स्ट्राइक करने का सवाल हो मनोहर परिकर ने कुसल प्रसासक के परिचे देजबर को दिया मनोहर परिकर बीजेपी के उन गिने चुने नेताओं में शुमार थे जिन्होंने नरेंद्र मोदी के गुजराग के सीम रहते हुए उनका जमकर समर्थन किया था परिकर ने खुले तोर पर मोदी को पीएम पत का उम्मीदवार बनाने का समर्थन किया था नरेंद्र मोदी सबसे पूपुलर है आपने कहा सबसे पूपुलर लिडर है तो आटोमेटिकली पार्टी अगर जितनी चाहिए तो नरेन मोदी को प्रजेक्ट किया तो जितने के चांसी आसार बढ़ जाते हैं मनोहर परिकर का जन 13 दिसंबर 1955 को उत्तरी गोवा के मापुसा कस्बे में हुआ था शिरुवाते पढ़ाई गोवा के लोयोला हाई स्कूल में हुई बारवी के बाद उन्होंने 1978 में मुंबई के IIT कॉलेज में दाखिला लिया 1981 में मेधा परिकर से शादी हुई साल 2000 में मेधा परिकर का निधन हो गया था मनोहर परिकर के दो बेटे हैं जिनका राजनीती से कोई लेना देना नहीं है मुंबई IIT ने इस साल 2001 में गोवा का CM बनने के बाद मनोहर परिकर को अलुमिनाई अवार्ड से समानित किया था मेटलोजिकल इंजिनिरिंग की पढ़ाई के दोरान कॉलेज के दिनों में परिकर इनफोसिस के सहसं स्थापक नंदन निलेकडी के बैच मेट थे और दोनों एक ही होस्टल में रहते थे संग के एक अनुशासित कारिकरता परिकर का आरसस जुड़ाव उनके बच्पन के दिनों में ही हो गया था परिकर के उपर आरसस प्रचारत दुर्गादास नाटकर्णी का बेहत प्रभाव था यही वज़ा थी कि IIT बॉंबे में पढ़ाई के दौरान जब वो होस्टल में रहते थे तब भी संग का काम देखते थे परिकर ने 26 साल की उम्र में IIT बॉंबे में पोस्ट ग्राजियोशन की पढ़ाई बीच में छोड़ दी और मापुसा वापस आकर संग प्रचारख के तौर पर अपनी सेवा देते रहे बाद में संग ने उनको राजनीती में उतारने का फैसला किया मुख्य मंत्री रहते हुए परिकर आम आदमी की तरह ही जिन्दगी जीते थे वो लाल बत्ती में लाव लशकर के साथ चलने के बजाए जनिता के बीच अकेले घूमते फिरते रहते थे गोवा में उन्हें अकसर स्कूटी में बैट कर घूमते देखा जा सकता था यही नहीं परिकर कभी-कभी साइकल से भी चलते नजर आ जाते थे मुख्यमंत्री पत सम्हालने के बाद भी उन्होंने अपना घर नहीं छोड़ा अकसर वो बिना ताम जाम के राज्जी में हो रहे कामों का जाइजा लेने निकल जाते थे तो आईजिंटी कार्चिप मिनिस्टर बोलके कि यह ही नहीं मनोहर परकर एशवाराम के जिंदगी से कोसो दूर थे ना तो वो महंगे कपड़े पहनते थे और ना ही किसी तरह के दिखावे में यकीन रखते थे हाफ स्लीफ शर्ट, ट्राउजर और साधी सी चपल उनका ट्रेडमार्क स्टाइल था चाहे कोई मीटिंग हो या अपने बेटे की शादी वो हमेशा ऐसे ही निज़र आते थे परिकर के बारे में एक चर्चित किस्सा है कि एक बार उन्हें फाइव स्टार होटल के बाहर रोग दिया गया था क्योंकि वो चपल पहन कर वहां गए थे बीजेपी नेता शाहनवाज हुसेन ने मनोहर परिकर को अपने शद्धांजली रेते हुए उनकी शर्ट का एक किस्सा सुनाया है अपने हेलिकॉप्टर मिले गए अपने जहाज मिले गए कलाम साब के की जो उस वक्त उनकी मयद थी उनको साथ में हम लोग लेकर गए पिर रात में कहीं पर उनके लिए कोई शर्ट तलाशी गई दूसरे दिन के लिए मनोहर परिकर कितना साधा जीवन जीते थे उसका एक उधारण ये है कि वो अपने मोबाइल बिल सरकारी पैसो की जगा अपने पैसो से भरते थे यहीं नहीं वो फ्लाइट में बिजनस क्लास की जगा एकॉनमी क्लास में सफर करते थे